Dear student, welcome to Lakshya Navy and Airforce YouTube channel में। तो स्टूडेंट, आज कल जो आपकी है एयरफोर्स की वीडियो पड़ी है, तो चलिए उसके लिए सॉरी आपकी वीडियो नहीं पढ़ पाई। तो चलिए आज की आज की आज आज की आज आपकी वीडियो मिलेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है आपका। फुली कम्प्लीटली प्रैक्टिस सेट। देखिए हम हर एक बुक से आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराते हैं, ठीक ना। ये कोई ऐसा पब्लिकेशन नहीं बचेगा जिससे आपको क्वेश्चन ना मिले। तो आप वीडियो पर बने रहिएगा। और आप लोग देखते हैं यार शेयर नहीं करते हो, कुछ कुछ स्टूडेंट हैं जो लगे रहते हैं जिनको चाहिए बस वर्दी चाहिए, तो पढ़ो, ठीक, लगा दो जान पूरा, हम पूरा गारंटी देते हैं आपको सिलेक्शन पूरा मिलेगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है किसी दवा का एक हताशारोधी के रूप में प्रयोग किया जाता है। किसी किस दवा का एक हताश रोधी के रूप में प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नया नया है क्योंकि पब्लिकेशन नहीं है, ठीक, तो नया नया क्वेश्चन से घबराइएगा मत, अच्छे से आंसर, अच्छे से क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है ब्यूप्रोपियोन, तो राइट आंसर हो जाएगा। इसका जो प्रयोग होता है हताशा रोधी में होता है, हताश जिसको आ जाते हैं एंटी डिस्प्रेसमेंट, डिप्रेसमेंट डिप्रेसेंट कहते हैं जिसे। और इसका फार्मूला जो होता है लिख लीजिएगा, C thirty H eighteen C I N O होता है, ठीक ना, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है गाजर का नारंगी रंग निम्नलिखित में से किस वजह से होता है? इस पे स्टार दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है गाजर का नारंगी रंग जो होता है वो निम्नलिखित में से किसकी वजह से होता है? तो यदि आपने ऑप्शन बी चुना है कैरोटीन, तो राइट आंसर हो जाएगा। हमको पता था आप कैरोटीन ही चुनेंगे, लेकिन इसका क्या है जरा जानिएगा। कह रहा है पीली गाजरों में लुटीन तथा <coughs> सॉरी पीली गाजरों में आपका क्या है लुटीन होता है तथा लाल गाजरों में आपका लाइकोप्रोपीन होता है, याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है कि सांप का जहर अत्यधिक संशोधित लार होती है। जो सांप का जहर अत्यधिक संशोधित लार होती है जिसमें पाया जाता है, जिसमें क्या होता है? राइट आंसर आपको बताना है फोर्थ ऑप्शन में से। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है जूटाक्सिन सन, तो राइट आंसर हो जाएगा जूटॉक्सिन एक विष है जो सांप की जहर में क्या हो पाया जाता है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, कह रहा है भारी जल है। भारी जल आपका क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2019 के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। इसका राइट आंसर आपको बताना है।
जहाँ तक क्वेश्चन ऑप्शन देखते ही आपको पता चल जा रहा है कि option C is the right answer हो जाएगा। ड्यूटेरियम ऑक्साइड फार्मूला होता है डी टू ओ, इसको कहते हैं भारी जल, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सामने है, देखिएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित तत्वों के बीच सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता किसकी है? जो विद्युत तत्व हैं सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता किस तत्व के अंदर होती है? राइट आंसर आपको बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रसगुल्ला वाले स्टूडेंट। तो हमारा रसगुल्ला अगर आपने ऑप्शन सी चुना है आर्सेनिक, तो राइट आंसर हो जाएगा। कह है आर्सेनिक जो है उसके बीच ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता होती है, मतलब विद्युत का सबसे ज़्यादा संचालक होता है, और जो इसकी ऋणात्मकता होती है 2.18 होती है, याद रखिएगा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा, कह रहा है कि क्वांटम सिद्धांत, हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है क्वांटम सिद्धांत की स्थापना किसने की थी? राइट आंसर आपको बताना है। पहले जान लीजिए क्वांटम सिद्धांत होता क्या है। क्वांटम सिद्धांत होता है E equal to H B, आपको इलेवेंथ में ट्वेल्व में मिलेगा, ठीक ना। तो अब E equal to H B होता है, जी, इनो, ये इक्वेशन जो है कौन दिए थे, वह है ऑप्शन ए मैक्स प्लांक है राइट आंसर। आइंस्टीन ने दिया था E equal to M C square, ठीक ना, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि यदि गति में रहते हुए घूर्णन की धुरी <coughs> किसी वस्तु में से होकर गुजरती है तो उस गति को कहा जाता है। कह रहा है घूर्णन जो है वो धुरी के उपलक्ष्य में क्या कर रही है, रोटेट कर रही है, तो इस कंडीशन में उस गति को क्या कहा जाएगा। जहां तक आपको डायग्राम से ही पता चल जा रहा है कि इस गति को क्या कहा जाएगा, घुमाव गति कहा जाएगा, घूर्णन गति कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है कैनिक्स वल्पिस डॉट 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 का वैज्ञानिक नाम है। कैनिस वल्पिस डॉट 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 का वैज्ञानिक नाम है, किसका वैज्ञानिक नाम कैनिस वल्पिस है? तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है लोमड़ी, तो राइट आंसर हो जाएगा लोमड़ी का जो नाम है कैनिस वल्पिस का वैज्ञानिक नाम लोमड़ी है, ठीक है ना। और गिलहरी का वैज्ञानिक नाम अगर आपसे पूछा जाए तो गिलहरी का वैज्ञानिक नाम याद रखिएगा रोडेसिया, क्या है रोडेसिया स्क्यूसस, स्क्यूसस, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है पीएच मान से है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है पानी का पीएच मान क्या होता है? तो पानी का पीएच मान क्या होता है, फोर्थ ऑप्शन में से राइट आंसर आपको बताना है।
तो यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है सेवन तो राइट आंसर हो जाएगा। अब आपको बताना है अम्ल का जो मान होता है कितना होता है। अम्ल का मान याद रखिएगा वन जीरो से सेवन तक होता है, सेवन तक अम्लीय होता है, फिर सेवन के बाद फोर्टीन तक आपका क्या होता है, क्षारीय होता है। बेस इसे बोलते हैं, जैसे एसिड बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एसिड बोलते हैं, ठीक ना। अब पीएच मान इसको बोलते हैं उदासीन, पानी को क्या बोलते हैं, उदासीन, इसका पीएच मान होता है, मतलब से सात से ज़्यादा नहीं होता ना ही कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है वायुमंडलीय दबाव को डैश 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 द्वारा नापा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रसगुल्लो हमारे स्टार दे दीजिएगा, ठीक ना। तो आपने राइट आंसर आपको बताना है कि राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है बैरोमीटर, तो बहुत ऐसा बहुत अच्छा आपने बहुत अच्छा पढ़ाई कर रहे हैं आप लोग, तो barometer is the right answer हो जाएगा। लेकिन आपको एक चीज़ और बताना है, एक वायुमंडलीय दाब इज इक्वल टू होता क्या है, याद रखिएगा एक वायुमंडलीय दाब इज इक्वल टू होता है एक हज़ार तेरह इंटू ट्वेंटी फाइव एम बी होता है। इससे रिलेटिव जितने भी क्वेश्चन बने हैं मैं आपको प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप उसको तुरंत हल करके दिखा दें, ठीक ना। आपकी पेपर क्या हो जाएगा, लीक करवा देंगे तो हमारे गारंटी है। सिर्फ आप जितने प्ले लिस्ट में वीडियो सारे वीडियो देख लीजिएगा और पेपर में तब बैठिएगा फिर कहिएगा, ठीक। कह रहा वर्षा मापने के यंत्र को क्या कहा जाता है, वर्षा जो मापा जाता है उस यंत्र को क्या कहा जाता है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना हाइओटोमीटर तो राइट आंसर हो जाएगा। हाइओटोमीटर के द्वारा क्या है आपको, वर्षा मापने का यंत्र है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है आनुवंशिकता की बुनियादी इकाई क्या है। अनुवांशिकता की बुनियादी इकाई क्या है, राइट आंसर आपको बताना है फोर्थ ऑप्शन। तो कह रहा है आनुवंशिकता की बुनियादी इकाई जो अगर आपने ऑप्शन डी चुना है जीन, तो राइट आंसर हो जाएगा। और आनुवंशिकता के जो सिद्धांत कौन दिया था, जॉन ग्रेगर ने दिया था, मेंडल ने दिया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है एसिटिक एसिड डैश को कहा जाता है, एसिटिक एसिड किसे कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर आपको बताना है फोर्थ ऑप्शन भी से। तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है सिरका, तो राइट आंसर हो जाएगा। एसिटिक एसिड जो सिरका को कहा जाता है, इसका फार्मूला आपको बता दें होता है C H three C double double C double O H होता है एसिटिक एसिड का, ठीक, इसे सिरका बोलते हैं। नेक्स्ट आपका है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्या है देखिएगा, कह रहा है एक बढ़ई एक अलमारी को साठ घंटे में बनाता है, ठीक ना। एक जो बढ़ई है वो एक अलमारी को साठ घंटे में बनाता है, पंद्रह घंटे बाद वह विराम लेता है। पंद्रह घंटे बाद वह क्या करता है, विराम लेता है। अलमारी का कितना भाग अभी बाकी है, एक अलमारी कितने में बना रहा है आपका, कह रहा है साठ घंटे में बना रहा है। उस समय कह रहा है कि पंद्रह घंटे बाद अलमारी का कितना भाग बनाएगा, तो राइट आंसर आपको बताना है। देखिएगा साठ घंटे लेता है तो अब कितना भाग अभी बाकी है, तो x equal to मान लेते हैं x बाकी है। अब साठ में से पैंतालीस घटा देंगे कितना हो जाएगा, सॉरी साठ में से पंद्रह घटाएंगे तो पैंतालीस बचेगा, है ना। अभी तो पैंतालीस हो गया है, मतलब पैंतालीस अभी बाकी है। उसके बाद कितने बाकी है, साठ पे बाकी है। अब इसको डिवाइड करिएगा, पंद्रह तीन पैंतालीस होता है, पंद्रह चौके साठ, तीन अनुपाते चार, मतलब चार से तीस में भाग दोगे तो आपका लमसम राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जीरो दशमलव सात पाँच हो जाएगा। भाग देके देख लीजिएगा, option C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, कहता है एक राशि में पाँच वर्षों में साधारण ब्याज पर पचहत्तर परसेंट की वृद्धि होती है, ठीक ना। उसी दर से दो वर्षों में चार चालीस हजार का चक्रवृद्धि ब्याज का कितना होगा, राइट आंसर आपको बतानी है, ठीक। तो इस क्वेश्चन को पहले आप यहाँ से आर निकालिएगा। आर जब निकालोगे तो आर मिलेगा आपको फिफ्टीन परसेंट। क्या मिलेगा, फिफ्टीन परसेंट होगा। अब कह रहा है चक्रवृद्धि ब्याज। अब चक्रवृद्धि ब्याज इक्वल टू आपको जानते हैं पी होता है ब्रैकेट में वन प्लस क्या होता है आर अपान हंड्रेड की पावर एन होता है। अब यहाँ पे हम आपको बता दें आर का मान पता चल गया, अब एन का मान भी आपको क्या है पता चल गया है। एन का मान कितना है, टू है। उसके बाद भी आपका क्या है जो पूरा ब्याज मिल रहा है चालीस हजार है। इसमें क्या आपका मिश्रधन भी, मिश्रधन भी आपका इसमें है। तो आपसे क्या पूछा है, पी पूछा है। तो इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे ना तो हमारे अनुसार जो आंसर आएगा बारह हजार नौ सौ is the right answer option C हो जाएगा, ठीक। अच्छे से हल कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने करा निम्नलिखित समीकरणों में से किसके मूल का योग सात है, वह कौन सा समीकरण है जिसके मूल का योग पाँच है। मतलब alpha plus beta is equal to क्या दिया है, पाँच है। तो alpha plus beta equal to होता है माइनस बी बाई ए, है ना बेटा, है ना बपुआ। अब यहाँ पे इक्वल टू पाँच है और माइनस देखिए किस इक्वेशन में यहाँ पे जो है क्या है माइनस पाँच आएगा, बी का मान किस इक्वेशन में माइनस पाँच आएगा। अब आपको राइट आंसर बताना, ऑप्शन देखिए दो ए और बी है। अब आपको इसमें से चूज करना है।
इसका गुणनखंड करेंगे अगर, तो आप देखिए यहाँ पे माइनस माइनस है तो ये आपका होगा नहीं, ठीक, क्योंकि तीन भी माइनस करेंगे और पाँच भी माइनस करेंगे, दो भी माइनस करेंगे तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, लेकिन तीन और दो का गुणा माइनस माइनस नहीं प्लस होता है, तो ऑप्शन बी रॉन्ग हो जाएगा, option A is the first answer हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, कह रहा है ये एक वृत्त की त्रिज्या सत्ताईस, त्रिज्या में सत्ताईस परसेंट की वृद्धि की जाती है तो उसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। अब जब वृत्त वाली बात करें और क्षेत्रफल वाली बात करें तब उस कंडीशन में एक फार्मूला याद रखिएगा, two x plus x square upon hundred, आपका क्या आ जाएगा, परसेंटेज निकाल देगा, ठीक। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब आप आपको बताते हैं कैसे लगेगा। टू एक्स की वैल्यू क्या है, सत्ताईस परसेंट, सत्ताईस परसेंट है। फिर हमने कहा था एक्स स्क्वायर सत्ताईस का स्क्वायर करोगे तो सत्ताईस गुणे सत्ताईस है ना, दो बार कर लो कोई दिक्कत नहीं। बट्टे हमने क्या कहा था हंड्रेड। अब यहाँ से आपको दो दूना दो, दो का गुणा सात में करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, सत्ताईस दूना चौवन हो जाएगा, प्लस यहाँ पे जो सात सौ उनतीस हो जाएगा, सात दशमलव सौ से भाग दोगे सात दशमलव टू नौ हो जाएगा, और चौवन सात कितना होता है, इकसठ हो जाएगा, इकसठ दशमलव दो नौ percent option A is the right answer हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा, कह रहा है कि cos A plus sine A का whole square plus cos A minus sine A का whole square is equal to किसके बराबर होगा। तो यहाँ से जब इसको हल करोगे तो यहाँ से आपको मिल जाएगा क्या, two sine A into cos A. एक मिनट, सॉरी स्टूडेंट, तो ऐसे सवालों को देखिएगा, यहाँ से आपको हो जाएगा two sine A into cos A, ठीक, यहाँ प्लस में हो जाएगा, यहाँ पे जो आपको मिलेगा माइनस में हो जाएगा, two sine A into cos A. इस कंडीशन में इसका यहाँ पे जो वर्ग होगा वन वन हो जाएगा, वन प्लस वन हो जाएगा इधर, और ये आपका कैंसिल हो जाएगा, इक्वल टू बचेगा क्या, one plus one equal to two is the right answer हो जाएगा, option C is the right answer. अच्छे से हल करिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, कह रहा है कि थर्टी और फोर्टी टू के बीच की सभी अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा। इसके बीच अभाज्य संख्या कौन कौन सी आती है पहले ये तो देख लीजिए। इसके बीच अभाज्य संख्या आती है इकतीस और सैंतीस और क्या आती है इकतालीस आती है, तीन संख्याएं ऐसी होती है। इन संख्याओं का क्या है योग, योग निकाल दीजिए, तो सात एक आठ हो जाएगा, आठ एक नौ हो जाएगा, और नौ किस में है, option B the right answer, ठीक ना। आसान से आसान क्वेश्चन हो जाएगा, अच्छे से पढ़ाई करिए, गारंटी है आपको वर्दी मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक अर्धगोले के घुमावदार सतह का क्षेत्रफल सत्ताईस बहत्तर वर्ग सेंटीमीटर है और आयतन उन्नीस चार सौ चार घन सेंटीमीटर है, इसकी त्रिज्या क्या होगी। इसकी त्रिज्या क्या होगी, पहले देखो इसका क्या है, टू पाई आर स्क्वायर दिया है, घुमावदार दिया है, टू पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, अर्धगोले का है, तो टू पाई आर स्क्वायर की वैल्यू है सत्तीस सत्ताईस बहत्तर, ठीक ना। अब यहाँ से क्या निकालोगे आप, आर का मान निकालोगे, और आर का मान जो आपका मिलेगा अंडर रूट, सॉरी are का मान जो मिलेगा इक्कीस मिलेगा। हल करिएगा अच्छे से, ठीक। आर का मान इक्कीस मिल गया। अब क्या आर ए मान, आर ए का मान पूछना था ना, तो इसी से डायरेक्ट आंसर हो गया इक्कीस centimetre is the right answer. अच्छे से हल करिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है यक्स का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए समीकरण बारह माइनस छः एक्स और चार एक्स प्लस टू बराबर होंगे। कह रहा है वह कौन सा मान होगा जिसके लिए ये दोनों इक्वेशन बराबर होंगे। तो यहाँ से अगर देखा जाए जीरो रखेंगे तो जीरो में यहाँ बचेगा बारह, इधर तो जीरो दो बचेगा, ये इक्वल टू आपस में बराबर नहीं, अगर दो रखेंगे तो छः यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा और दो दस हो जाएगा, ये भी नहीं हो जाएगा। अगर वन रखते हैं तो बारह माइनस छः हो जाएगा या चार प्लस दो इक्वल टू छः, option option C is the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कह रहा है यदि चार P X Y is equal to X plus two Y का square minus X minus two Y का स्क्वायर, तो पी का मान क्या होगा। यहाँ पे जो आपका मिलेगा ना four P X Y is equal to हो जाएगा फोर एक्स वाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा four sorry eight X Y हो जाएगा, क्या हो जाएगा एट एक्स वाई। अब एट एक्स वाई होगा किसे, क्योंकि यहाँ से दो एक्स वाई मिलेगा और यहाँ से मिलके कुल एट एक्स वाई, फोर से टू बार जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, बचेगा पी की वैल्यू क्या बचेगी, option D is the right answer, दो बच जाएगा, ठीक। घबराइएगा मत, पेपर सेम ऐसे ही आता है, सिर्फ फिर लोग क्या है घबरा जाते हैं। कहता है एक क्रिकेट मैच के पहले 26 ओवर में रन रेट पाँच दशमलव चार रन प्रति ओवर था, शेष 24 ओवरों में दो सौ चौरानवे रन के लक्ष्य तक पहुंचे के लिए अपेक्षित रन रेट क्या करना होगा, राइट आंसर आपको बताना है। तो इसके लिए क्या करना है, आपका 26 के लिए रन रेट कितना है पाँच दशमलव चार है, प्लस करिएगा शेष क्या है 24 के लिए आपको कितना करना है, तो 24 गुणे एक्स इक्वल टू हो जाएगा दो सौ चौरानवे। अब इसको आपको अच्छे से हल करना है और अच्छे से हल करना है तो x की जो वैल्यू मिलेगी आपको छः दशमलव चार is the right answer हो जाएगी, option B is the right answer हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है चौबीस नंबर ध्यान से देखिएगा, कह रहा है चार माइनस टू माइनस नौ की नौ अंश प्लस नौ की क्या है जीरो है, प्लस थ्री स्क्वायर भागे वन प्लस थ्री के बराबर क्या होगा।
तो यहाँ की जो वैल्यू होगी वन हो जाएगा, ठीक ना। और आप इस सबको वैल्यू को कैलकुलेट करिएगा तो option C is the right answer हो जाएगा, पंद्रह इज़ द राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो है, जो मैथ का लास्ट क्वेश्चन है और साइंस का, कह रहा आंकड़े पच्चीस, पंद्रह, तेईस, चालीस, सत्ताईस, पच्चीस, तेईस तथा बयालीस का परिसर क्या होगा। तो परिसर क्या होगा, पहले इसको व्यवस्थित क्रम में रखिए। अब व्यवस्थित क्रम में रखेंगे तो आपका सबसे मैक्सिमम क्या है, बयालीस है, और सबसे मिनिमम क्या है, फिफ्टीन है, पंद्रह है। अब इसका परिसर मतलब इस दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा, तो बयालीस में से पंद्रह घटाएंगे तो लमसम सत्ताईस इज द राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, तो चैनल पे नए हैं तो सर के, और हाँ बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, ठीक ना। अब स्वागत कर रहे हैं उसके लिए जोरदार तालियों के साथ स्वागत आपका है। तो चलिए समय ना बर्बाद करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और अच्छे से क्वेश्चन को पढ़िएगा, और हमको विश्वास है कि आपको यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन अच्छे से अच्छे मिल जाएंगे और प्रिपरेशन आप अच्छी कर रहे हैं और अच्छे भी होंगे। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन दबा लेंगे। और ए, क्या है कि अपने दोस्तों को शेयर करिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो, अगर ना अच्छा लगा हो तो कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सामान्य ज्ञान से भाग टू आपको मिल गया है, तो भाग टू को पहले सलाम करिए भैया, आ जाइए, सत श्री अकाल, नमस्ते नमस्ते सब कर लीजिए। चलिए हंसते हंसते कहता है कि यक्स किरण की खोज किसने की थी, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक्स किरण की खोज किसने की थी, राइट आंसर आपको बताना है। तो भैया अगर आपने ऑप्शन वन चुना है डब्ल्यू सी रॉन्टजन, तो राइट आंसर चुना है। एक्स कीड़े की खोज की की थी डब्ल्यू सी रॉन्टजन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रोवर्स कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है। रोवर्स, एक बात मैं आपको बता दूं, रोवर्स के मतलब क्या है, रोवे रोवे खड़ा होना, और रोवे रोवे खड़ा होना मतलब भैया सबसे खतरनाक खेल क्या है, फुटबॉल है। Option A is the right answer हो जाएगा, ठीक। अब ये कब चालू हुआ था तो आपको बता दें अट्ठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में ये चालू हुआ था। कहाँ पे हुआ था, सबसे पहले मुंबई में हुआ था, ठीक ना, रोवर्स कप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, कहता दी सेल आउट नामक पुस्तक के लेखक कौन है। एक क्वेश्चन पुस्तक से आता है, गारंटी है, और कब से भी एक क्वेश्चन पक्का आता है। 2019 के एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन, ठीक ना। कह रहा दी सेल आउट नामक पुस्तक के लेखक कौन है, राइट आंसर आपको बताना है।
तो भैया अगर यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है पाल बेट्टी, तो राइट आंसर हो जाएगा द सेल आउट नामक पुस्तक के लेखक है Paul Beatty, right answer. Next question कहता है रुक्मणी देवी अरुंदेल नृत्य के किस रूप में एक प्रतिष्ठित नर्तक और कोरियोग्राफर थी? रुक्मणी देवी जो हैं वो किस रूप में थी? राइट आंसर आपको बताना है। ये जो हैं ये सब क्या है आपके नृत्य हैं। क्या है ये नृत्य हैं, ये एक बार ध्यान में रख लीजिएगा। अब राइट आंसर आपको बताना है, इसमें से कौन आंसर हो जाएगा। तो सबसे मशहूर आप जहाँ तक जानते हैं भारतनाट्यम है, और भारतनाट्यम के लिए रुक्मणी जी अरुंदेल नृत्य के रूप में जानी जाती हैं, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है थर्टी नंबर, कह रहा है सी ए डी का असंक्षिप्त नाम क्या है? सी ए डी का असंक्षिप्त मतलब सी ए डी का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर आपको बताना है। तो सी ए डी का अगर आप राइट आंसर ऑप्शन बी चुने कंप्यूटर एडेड डिजाइन, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा अच्छे से ध्यान से, और सारे क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है इनकेबाना एक जापानी कला है जो कि डैश से संबंधित है। इनकेबाना एक जापानी जो कला है वो किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यदि आपने ऑप्शन बी चुना है फूलों को सजाने से, तो राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आपको दूसरी बार हमारे प्रैक्टिस सेट में मिल रहा है। सारे प्रैक्टिस सेट देखिएगा, सारे कुछ कुछ क्वेश्चन जो है ना दो तीन बार रिपीटेड हुए हैं, ठीक ना। तो एक कब हुआ था? सातवीं शताब्दी में शुरू हुआ था जापान में, याद रखिएगा इनकेबाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है नालंदा महाविहार का निर्माण शुरू किसने किया था? नालंदा का जो महाविहार है का निर्माण किसने शुरू किया था? राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है कुमार गुप्त, तो राइट आंसर हो जाएगा। कुमार गुप्त ने इसकी स्थापना की थी कब? अब देखिएगा ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में। ग्यारह सौ तिरानवे में क्या हुआ था इसके साथ? ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी ने इसे नष्ट कर दिया था। जो नालंदा महाविहार है इसको ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी ने इसको क्या कर दिया था? नष्ट कर दिया था, याद रखिएगा। सॉरी स्टूडेंट। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, कह रहा है बीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार रसगुल्लो दे दीजिएगा। कह रहा है बीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है?
तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है चिकित्सा के क्षेत्र में तो राइट आंसर हो जाएगा। बीसी चोरा है पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। अब कब से शुरू हुआ था याद रखिएगा, ये विधान चंद्र राम पुरस्कार मतलब विधान चंद्र राम के द्वारा पुरस्कार पहले पहले स्टार्ट हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में स्टार्ट हुआ था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है कि शिव कुमार शर्मा किसके प्रसिद्ध वादक हैं? जो शिव कुमार शर्मा हैं वो क्या किसके लिए सबसे प्रसिद्ध वादक हैं? राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है संतूर तो राइट आंसर हो जाएगा। संतूर के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध शिव कुमार शर्मा जी, जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है राष्ट्रीय रेल संग्रहालय, जो राष्ट्रीय रेल संग्रहालय आपका है वो क्या है, कहाँ स्थित है? तो यदि आपने ऑप्शन ए चुना है दिल्ली में तो राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय जो है दिल्ली में है। अब दिल्ली में जब है तो यह कहाँ है? चाणक्यपुरी में स्थित है। कहाँ पे है? चाणक्यपुरी में, याद रखिएगा। और कब हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी एक फरवरी, इसी फरवरी में एक फरवरी 1977 को हुई थी, ठीक ना। एक फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को हुई थी राष्ट्रीय रेल संग्रहालय की स्थापना, चाणक्यपुरी में है, याद रखिएगा, दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कह रहा है बगदाद, बगदाद डैश की राजधानी है। बगदाद आपकी कहाँ की राजधानी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी हमारे प्रैक्टिस में दूसरी बार मिल रहा है क्वेश्चन। तो यदि आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना है इराक तो राइट आंसर हो जाएगा इराक की जो राजधानी है बगदाद है। अब देखिएगा थाईलैंड की राजधानी, अब थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है। क्या है भैया? बैंकॉक है, याद रखिएगा। अब उसके बाद चीन, चीन का आप जानते हैं बीजिंग है। क्या है? बीजिंग है। और उसके बाद आता है रूस। अब रूस की राजधानी क्या है? मास्को है, याद रखिएगा। क्या है भैया? मास्को है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, करा निम्नलिखित में से विरोध का प्रतीक है, मतलब कौन सा ऐसा झंडा है जो विरोध का प्रतीक है? राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है काला झंडा तो राइट आंसर है। जहाँ तक नाम से ही पता चल जा रहा है कि काला झंडा क्या है, विरोध का प्रतीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है जापान की मुद्रा क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जापान की मुद्रा 2019 की एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है एन तो राइट आंसर हो जाएगा। जापान की मुद्रा जो क्या है, एन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय प्रतीक का उत्कीर्ण सत्यमेव जयते, मोस्ट इंपॉर्टेंट रसगुल्लो, इस पर स्टार दे दीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इस क्वेश्चन का। कह रहा सत्यमेव जयते लिया गया है, कहाँ से लिया गया है? 2020, 19, 18 के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है मुंडकोपनिषद से तो राइट आंसर हो जाएगा। मुंडकोपनिषद से सत्यमेव जयते मिला है। और ये हमारा क्वेश्चन जो है तीन बार प्रैक्टिस सेट में आपको देखने के लिए मिल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस गुप्त शासक द्वारा की गई थी? अभी देखिए नालंदा महाविहार के बारे में आपने पढ़ा, उसको नष्ट किसने किया था? बख्तियार खिलजी ने किया था। कब किया था? ग्यारह सौ ग्यारह सौ बानवे में किया था। अब कह रहा है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस गुप्त ने की थी? तो याद रखिएगा कुमार गुप्त ने की थी, लेकिन कौन से नंबर वाले थे ये आपको कंफ्यूजन हो रही है, तो हम आपको राइट आंसर बता दें, कुमार गुप्त फर्स्ट थे, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कहाँ पे स्थित है? बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। कह रहा है आज़ादी की लड़ाई में कौन सा रसायन एक महत्वपूर्ण प्रतीक चिन्ह था? वह कौन सा रसायन है जो महत्वपूर्ण प्रतीक चिन्ह था आज़ादी की लड़ाई में? तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है सोडियम क्लोराइड, तो बहुत बढ़िया आंसर चुना आपने। सोडियम क्लोराइड एक ऐसा पदार्थ है जो आँख जो आँखों से निकलता है, पानियों के, नदियों के बहारे में, जैसे कि आप रोते हैं तो सोडियम क्लोराइड निकलता है, ठीक ना, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। आप अपने मंजिल पे हैं, प्रैक्टिस सेट खत्म होने वाला, इंतजार की खरी खत्म होने वाली है, पानी वानी जाके आराम से पी लीजिएगा। कह रहा है भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा निम्नलिखित में से किस देश की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में देखने के लिए मिला है। भारत के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा निम्नलिखित में से किस देश की है? तो जहाँ तक आप, अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना बांग्लादेश, तो राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश के बाद आपका आता है क्या? बांग्लादेश के बाद आपका आता है राइट आंसर सेकेंड ऑप्शन में बताना है कमेंट में, बांग्लादेश के बाद कौन सा ऐसा देश है जिसकी सीमा आपको भारत से सबसे ज़्यादा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना रास्ता बदलते रहने के लिए प्रसिद्ध है? मतलब वो अपना रास्ता हमेशा बदलती रहती है, कौन सी नदी है? हाँ एक बात है, और इस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? जब तक आप, आप, आप आपको ऑप्शन से ही पता चल जा रहा है, कोसी नदी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है और यह ऐसी नदी है जो अपना रास्ता बदलती रहती है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है कि किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपके सामने तो भैया गुजरात नहीं है, क्या है? गुजरात नहीं। अभी आपने पढ़ा था गुजरात वैसा जो राज्य है भारत का जिसकी तटरेखा सबसे ज़्यादा है। अब आपको गुजरात तो ऑप्शन में है ही नहीं। अब आपको राइट आंसर बताना है, क्या हो जाएगा राइट आंसर।
तो यदि आपने ऑप्शन ये चुना है आंध्र प्रदेश तो राइट आंसर हो जाएगा। गुजरात के बाद आपकी क्या आती है? आंध्र प्रदेश है, जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र कौन था? राइट आंसर आपको बताना है। हाँ, अब देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य का जो पुत्र था वो कौन था? बिंदुसार था, ऑप्शन ए हो जाएगा। अब इसका पुत्र कौन था? अब इसका पुत्र था अशोक, ठीक ना, इसका पुत्र कौन था? अशोक था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बिंबिसार जो है, बिंबिसार जो है, बिंबिसार का पुत्र कौन था? ये हर्यक वंश से हैं और इनका पुत्र अजातशत्रु, अजातशत्रु के बाद कौन आता है? उदयन आता है, ठीक ना, याद रखिएगा। इन्हीं के समय, हर्यक वंश के ही समय में क्या है, आपकी जो राजधानी पाटलिपुत्र बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत में तुगलक वंश के बाद कौन सा वंश शासन में आया? वह कौन सा वंश है जो शासन में आया है तुगलक वंश के बाद? एक बात बता दें, तुगलक वंश के पहले आपका खिजली था, ठीक, तो ऑप्शन आपका बी करेक्ट नहीं होगा, तीन ऑप्शन बचता। और गुप्त वंश भी इसके क्या है, सबसे पहले आया था, ऑप्शन ए भी नहीं रहेगा। अब बचेगा आपका दो ऑप्शन, अब दो ऑप्शन में से राइट आंसर आपको बताना है। जी भैया जी, अगर आपने ऑप्शन फर्स्ट चुना, डी चुना है सैयद वंश, तो राइट आंसर हो जाएगा। सैयद वंश के बाद क्या है आपका, ये मुगल वंश आता है। अब कहता है कि सॉरी लोधी वंश। अब देखिएगा ध्यान से, कहता है कि इसका कार्यकाल क्या था सैयद वंश का, चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक रहा, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रह से क्वेश्चन आता है, कहता है किस ग्रह को बौना ग्रह कहा जाता है। बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेटिंग दे दीजिएगा रसगुल्लो इस पर और स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। किस ग्रह को बौना ग्रह कहा जाता है? तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है प्लूटो, तो राइट आंसर हो जाएगा प्लूटो ग्रह को बौना ग्रह कहा जाता है। प्लूटो सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा बौना ग्रह है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर किस प्रकार की चट्टान है? जो बलुआ पत्थर आपकी है किस प्रकार की चट्टान है? राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना अवसादी चट्टान, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बलुआ चट्टान का जो बलुई पत्थर का जो संबंध है अवसादी चट्टान से है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, दिल्ली वार्ता भारत और निम्नलिखित समूह के बीच जुड़ाव है, क्या है? राइट आंसर आपको बताना है।
तो यदि आपने ऑप्शन डी चुना है आसियान, तो राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली वार्ता भारत और निम्नलिखित समूह आसियान के साथ बीच जुड़ाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, जीके का भी लास्ट क्वेश्चन कर रहा है, केंद्रीय मंत्रिमंडल के निर्णय के अनुसार कैदियों को विशेष छूट का चरण डैश वन कब हुआ था? राइट आंसर आपको बताना है। तो यदि आपने ऑप्शन सी चुना है दो अक्टूबर 2018 को, तो राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम, अलविदा।